Taarak Mehta Ka Ooltah Chashmah actress Jennifer Mistry यानी Mrs रोशन सिंह सोढ़ी ने शो छोड़ा। प्रोड्यूसर asit modi पर लगाया यौन उत्पीड़न का आरोप। Taarak Mehta Ka Ooltah Chashmah Indian television पर सबसे लंबे समय तक चलने वाले शो में से एक है और हाल ही में कई विवादों में शामिल रहा है। शो और इसके प्रोड्यूसर asit modi चर्चा का विषय रहे हैं, लेकिन सभी गलत कारणों से। अब एक और चौंकाने वाली खबर है, करीब 15 साल तक Mrs रोशन सिंह सोढ़ी का किरदार निभाने वाली jennifer mistry ने शो छोड़ने का फैसला किया है। कहा गया है कि उन्होंने शो के निर्माताओं पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक jennifer mistry ने टीवी शो Taarak Mehta Ka Ooltah Chashmah को छोड़ने का फैसला किया है। उन्होंने शो के प्रोड्यूसर asit modi और प्रोजेक्ट हेड सोहेल रमानी के साथ साथ एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर जतिन बजाज के खिलाफ यौन उत्पीड़न का आरोप लगाते हुए शिकायत दर्ज कराई है। जेनिफर ने इस खबर की पुष्टि की और बताया कि उन्होंने ऐसा कदम क्यों उठाया। उनकी शूटिंग का आखिरी दिन 6 मार्च को था। jennifer mistry ने सोहेल रमानी और जतिन बजाज द्वारा अपमान के अपने अनुभव को साझा किया। उन्होंने उल्लेख किया कि जेनिफर ने अपनी वेडिंग एनिवर्सरी पर आधे दिन की छुट्टी का रिक्वेस्ट किया था, जो कि होली के त्योहार के साथ हुआ था। हालांकि उनके रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट नहीं किया गया, भले ही मेल एक्टर्स के लिए एडजस्टमेंट्स किया गया हो। बार बार मिन्नतें करने के बावजूद उन्हें सेट से जाने नहीं दिया गया। इससे उन्हें निराशा हुई और उन्होंने दावा किया कि सोहेल रमानी ने उन्हें 4 बार सेट छोड़ने के लिए कहा। साथ ही जतिन बजाज ने उन्हें जाने से रोकते हुए उनकी कार को रोकने की कोशिश की। जेनिफर ने काम के माहौल को एक्सट्रीमली मेल शोविनिस्टिक प्लेस के रूप में वर्णित किया। इसके अतिरिक्त जेनिफर ने एक और परेशान करने वाली घटना शेयर की। उन्होंने खुलासा किया कि जब वह प्रेग्नेंट थी तो उन्हें शो से बर्खास्त कर दिया गया था क्योंकि उसके कोस्टार जा रहे थे। अपनी गर्भावस्था के 9वें महीने तक काम करने की इच्छुक होने के बावजूद उन्हें नौकरी छोड़ने के लिए कहा गया। यौन उत्पीड़न के आरोपों के बारे में उन्होंने बताया कि कैसे प्रोड्यूसर asit modi ने उनके प्रति इनएप्रोप्रिएट व्यवहार किया था। उन्होंने कहा, Asit Modi has made inappropriate advances towards me multiple times in the past. पहले तो मैंने काम खोने के डर से उनकी टिप्पणियों को नजरअंदाज कर दिया, but now I have had enough and won't tolerate it any longer. What's your reaction to this story? Let us know in the comments. And don't forget to subscribe to the channel for more such content.